रात का वक्त है, हम देखते हैं एक 18 साल का लड़का दबे पाउं अपने घर की सीड़ियां चड़ रहा है चड़ते चड़ते वो रुखता है, अपनी जेब चेक करता है, उसे अपनी जेब में कुछ मिलता है और उसके चेहरे पर confidence वाली smile आती है और वो आगे बढ़ता है जैसे ही वो धीरे से दर्वाजा खोलता है, उसे उसका छोटा भाई सामने खड़ा दिखता है छोटा भाई कमर पे हाथ रखकर शक की नजर से अपने बड़े भाई को देखता है छोटा भाई अपना मुँ खोल के ममा चिलाने ही लगता है कि उतने में बड़ा भाई जल्दी से अपने जेब से कैटबरी चोकलेस गोल्ड की एक कैंडी निकालता है कैंडी अन्रैप करके छोटे भाई के मुँ में डाल देता है छोटे भाई का मुँ बंध हो जाता है वो कैंडी एंजॉय करने लगता है और बड़े भाई की कंप्लेंट करना भूल जाता है हम अगले सीन में देखते हैं कि बड़ा भाई घर के अंदर क्रिकेट बॉल से खेल रहा है क्रिकेट बॉल उचल कर दीवार पर टंगी घड़ी से जाकर टकराती है घड़ी तूट कर नीचे जमीन पर गिरती है छोटा भाई दोड कर आता है और अपना बड़ा मूँ खोल कर ममा चिलाने ही वाला होता है कि बड़ा भाई जल्दी से उसे चौकलेस, गोल्ड, कैंडी खिलाता है और खुद को बचाता है फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि बड़ा भाई अपने पापा की कार पाक कर रहा है कार पाक करके वो बिना आवाज की एक कार से बाहर निकलता है बाहर निकल कर वो गाड़ी को देखता है कार पे एक बड़ा सा स्क्राच होता है वो चुपके से वहां से निकलने की तयारी में होता है जब उसे कार की दूसरी तरफ छोटा भाई नजर आता है कमर पे हाथ रखकर छोटा भाई पापा चिलाने के लिए मूँ खोलता है उतने में बड़ा भाई चॉकलेस गोल्ड कैंडी उसकी तरफ हवा में उच्छालता है कैंडी बीच हवा में होती है और हम देखते हैं कि किस तरह एक मटके जैसे कैरमिल का एक बड़ा सा कप फॉर्म हो रहा है उस कैरमिल कप में दो यामी चॉकलेट गश आकर गिरते हैं कैरमिल कप बड़ा होते होते पूरी कैंडी फॉर्म हो जाती है मुँ बंद रखना है तो डबल लगेगा डबल चॉकलेटी गाश जो मिलेगा सिर्फ दो रुपए के कैट्बरी चॉकलेज गोल्ड में यही कैंडी फिर छोटे भाई के मुँ में गिरती है आखरी सीक्वेंस में हम देखते हैं कि छोटा भाई अपने दोस्त के घर पर है वो दोनों एक बड़ी जैकेट को काट कर छोटा बना रहे हैं उतने में दोस्त की छोटी बेहन कमरे में आती है जैकेट की हालत को देखकर वो मम्मा चिलाने की कोशिश करती है तभी जल्दी से दोस्त उसे कोई साधरन कैंडी देने लगता है छोटा भाई उसे रोखता है और कैटबरी चॉकलेज गोल्ड कैंडी उसकी ओर उच्छालता है स्क्रीम के सामने कैंडी आके रुख जाती है और एक लाइन दिखाई देती है मूँ बंद रखने का डबल